हेलो गाईज, वेल्कम बेक टो माई चैनल, आपको सब अच्छे होंगे ठीक होंगे और आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में आज मैं आपके साथ रिव्यू करने आई हूँ, विटामेन C का फेश वॉष जो है वाउ का फेश वॉष और यह कोई स्पांसर वीडियो नहीं है, यह मैंने खुश से परचेस किया है और मेरा जो रिव्यू होगा वो मेरा परसनल एक्सपिरियनस से एकदम ओनस्ट रिव्यू आज मैं आपको यह भी बताऊंगे कि मेरे पास एक फेश वॉष और है इसी का वाउ का जो है एपल साइडर विनेगर फेश वॉष मैंने पहले यह वाला फेश वॉष परचेस किया था गाइस तो अब को इन दोनों में ही कौन सा का बेस्ट है, क्या डिफरेंस है यह भी मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगी तो चलते हैं वीडियो की तरह तो गाइस देखिए ये है वाव का विटामिन सी फेश वास जो आता है गाइस नो पैरबिन, नो सलफेड, नो सिलिकोन और नो कलर ठीक है गाइस ये कहता है कि हैल ब्राइटन स्कीन टोन या आपकी जो स्कीन है उसको ब्राइट करेगा आपके फेश से एज स्पोर्ट हटाएगा रिड्यूस फाइन लाइन एंड हैल्प स्मूद एंड कॉंप्लेक्शन ठीक है गाइस और इसमें यहां पर ही इसके डिरेक्शन ऑफ यूज एंड इसके सारे ही इंड्रीडेंट लिखे हुएं गाइस ठीक है और यह वाला जो फेश्वास से मर्प है 399 लेकिन परपल डॉट कॉम से या फिर आप कहीं पर भी आमेजन फिलिपकार्ट पर देखोगे तो यह आपको इसको परचेश किया था 330 रूपीज में इसे परचेश किया था और यह मेड इंडिया का प्रोड़क्ट है 100 ml की इसके क्वांटिटी आती है इस सबसे अच्छी बात यह है कि यह एक ब्रश एप्लिकेटर के साथ आता है जो आप देख सकते हैं और उस पर यह ब्रश एप्लिकेटर पर इसका एक कैप भी आता है अगर आप इसको कहीं carry करना चाहते हैं तो आप इसको cap को लगा कि इसको कहीं भी carry कर सकते हैं इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी और इसकी जो ये bottle है ये plastic की bottle है ये भी इसमें बहुत अच्छा दिया हुआ है कि ये कांच की bottle नहीं है उसके बाद सब कुछ सारा mention सारा इस face wash पे सारी information दी हुई है green mark बना हुआ है ठीके guys काफी अच्छा product है इसकी जो smell है वो बहुत अच्छी है मैं इसे use कर रही हूँ मुझे से use करते करते 20 days हो चुके है 15 से 20 days हो चुके है यहां से जो यह open हो जाता है आप चाहो तो आपका जब यह वाला face wash खतम हो जाए तो आप इसमें कुछ दूसरा face wash डाल के और फोम में इसी brush से दूसरा भी कर सकते है तो यह bottle आपकी बाद में भी काम आ जाएगी और आप देख सकते हैं इसमें यह एक brush दिया हुआ है यह जो silicone का brush है और यह brush जो है guys वो बहुत अच्छा brush है देखिए काफी अच्छा काफी smooth brush है बिल्कुल भी harsh नहीं है आप इसे मैं इसे अपने night time skincare में एक बार मतलब दिन में एक बार करती हूँ मतलब night में इसे यह करती हूँ guys ठीक है इस face wash को आप चाहो तो इसे दो बार भी कर सकते है बट मैं इसे एक time यूज़ करती हूँ और इसका जो brush applicator है वो बहुत ही soft है और quantity काफी अच्छी है guys मेरा जो यह apple cider vinegar का जो face wash है यह मुझे काफी 3-4 महीने यह चला था और guys यह जो face wash है यह काफी लंबे चलते हैं इनफ रहता है तो काफी लंबे time तक चलते हैं यह तो अब चलते हैं वीडियो की तरफ कि मैं आपको इसका demo करके दिखाती हूँ करने से पहले guys एक बार आप इस face wash को shake कर लीजे ताकि इसमें जो form है वो create हो जाए अच्छे से क्योंकि अगर आप इसको direct करेंगे तो इसमें form अच्छे से नहीं बनेगी एक बाद shake करके इसमें अच्छे से form बन जाएगी और आप देख सकते हैं हलका सा pump मैंने यहाँ पर किया है और थोड़ा सा ही मैं बिलकुल यहाँ पर करूंगी उसके बाद guys मैंने अपना face जो है वो पानी से wash कर लिया है अब देख सकते हैं मेरा face एक तम clean हो गया है मैंने अपने face में morning में कुछ नहीं किया था मॉस्टराइजर एंड कॉम्पेक्ट लगाया हुआ था अदरवाइस कोई hard make-up नहीं था लेकिन यह जो face wash है बहुत अच्छा है यह face wash जो है इसके smell जो है guys वो बहुत अच्छी है इसके smell जो है बिकुल orange के जैसी इसके smell है guys और आप यह face wash यूज़ करेंगे तो आपको अपने face पर एक glow एक brightness थी feel होगी guys और मुझे यह face wash काफी अच्छा लगा है इससे हलकी फुलकी मुझे ऐसा लगता है कि मेरा जो डार्क एरिया है वो थोड़ा सा lighten up हुआ है इसके बाद में जो लगता है कि मेरे जो थोड़ थोड़ा स्पोर्ट हो जाते हैं एक्ने के स्पोर्ट होते हैं वो भी इसने light करेंगे यह face wash मुझे price-wide and quality-wise सब कुछ इसमें okay लगा है मुझे काफी अच्छा लगा है आप में कैसे उस करना चाहते है तो purple.com से आप कहीं से भी आप इसे buy कर सकते हैं ले सकते हैं ठीक है और vitamin C हमारी skin के लिए बहुत अच्छा होता है हमारे duck spot हमारे pigmentation हमारे skin पर glow लाता है vitamin C और यह face wash का मुझे को side effect नहीं लगा है अब मैं आपको बता देती हूं कि मैंने यह apple cider vinegar का face wash लिया था इसका review भी मेरे channel पर बढ़ा हुआ है आप चाहो तो वो video भी देख सकते हैं लेकिन यह नहीं कहा रही कि यह वाला face wash गलत है अच्छा नहीं है मुझे बस इन दोनो face wash में से अगर आपको मैं यह कहूं कि कौन क्योंकि मुझे smell wise इसमें थोड़ी सी मुझे smell का कुछ ऐसा feel नहीं होता है लेकिन इसकी smell मुझे काफी अच्छी लगती है इसमें हलका सा मुझे glow लगता है इसमें इस face wash को जब में use कर रही थी तो मुझे अपनी face पे मतलब पुछ ग्लो जैसा नहीं लगता था क्योंकि इस इससे में इसकीन थोड़ी बहुत ब्राइट लगती है मुझे मुझे इससे बैटर यह वाला face wash लगा है मतला विटामिन सी वाला face wash मुझे इससे बैटर लगा है बट आप चाहो तो दोनों में से कोई सा भी ले सकते हैं लेकिन अगर मैं आपको सजेश करूंगी तो आप एक